नमस्कार दोस्तों, पहले के समय में देश और विदेश में लंबी गाड़ियों का डिमांड ज़्यादातर देखा जाता था, लेकिन मौजूदा समय में अब इलेक्ट्रिक कारों की मांग बढ़ती जा रही है। वह भी ऐसी इलेक्ट्रिक कार जिसकी साइज छोटी हो और सुविधा साथ ही माइलेज रेंज अच्छी खासी मिल जाती हो। ऐसे ही स्मॉल कारों की मैन्युफैक्चरिंग बहुत सारी कंपनियां कर रही हैं और बहुत सारे स्मॉल कार तो मार्केट में लॉन्च भी हो गए हैं। इसी श्रृंखला में इंडिया में काफ़ी पॉपुलर हो चुकी याकूजा की करिश्मा को लॉन्च किया गया। 2024 में इस स्मॉल कार के क्या अन्य फीचर्स सुविधा मिल जाती है, आइए आपको इस वीडियो में बताते हैं।
दोस्तों, याकूजा कंपनी एक इलेक्ट्रिक बाइक और स्कूटर्स बनाने वाली कंपनी है, जिसका मैन्युफैक्चरिंग हब हरियाणा के सिरसा में है। दोस्तों, यह कार टाटा की नैनो से भी सस्ती, हैवी और माइलेज देने वाली फोर व्हीलर है। काफी शानदार स्टाइलिश लुक में डिजाइन किया गया है। फोर व्हील होने के साथ साथ इसमें बड़ी कारों जैसी शानदार फीचर्स मिलते हैं। इसे अभी हाल ही में कंपनी ने लॉन्च किया है। पूर्णतः मेड इन इंडिया कार है Yakuza Karishma electric ईवी। इसमें power window, push button start system, touch screen display, जिसमें गूगल मैप और अपने मोबाइल को कनेक्ट कर सकते हैं। साथ ही rear view, back camera, music system and speaker, साथ ही ब्लोअर विथ फैन दिए गए हैं। दोस्तों, यह तीन कलर ऑप्शन के साथ में मार्केट में आती है, जिसमें रेड, ब्लू, व्हाइट कलर शामिल है। इससे पहले लॉन्चिंग की अपेक्षा अब और भी अपग्रेड किया गया है। बहुत सारे फीचर्स इसमें बदलाव के रूप में देखने को मिल जाते हैं। फ्रंट लुक की बात करें तो काफी स्टाइलिश लुक में नजर आती है याकूजा की करिश्मा कार। यहाँ पर चौड़ी विंडशील्ड और विंडशील्ड को साफ सफाई के लिए पावर मोटर सिंगल वाइपर दिया गया है। काफी तेज रोशनी वाली डीआरएल के साथ एलईडी हेडलाइट्स मिल जाते हैं। तो रात के समय जब जलते हैं तो कुछ इस तरह से नजर आती है। इसकी रोशनी रात के समय और भी ज्यादा तेज हो जाती है। दोनों ही हेडलाइट्स के बीच में काफी शानदार लुक में यकूजा की लोगो मोनोवेजिंग दी गई है। नीचे की साइड में ग्रिल और नंबर प्लेट लगाने की जगह, साथ ही बड़ी कलर ऑप्शन के साथ में बम्पर दिया गया है। फोर व्हील 10 इंच के गाड़ी के साथ और एक स्पेयर व्हील भी गाड़ी के साथ दिया गया है। दो दरवाजे मिल जाते हैं, साथ ही एडजस्टेबल ओआरवीएम दोनों ही साइड में दिया गया है। साइड मिरर यानी कि ओआरवीएम पर ही आप डीआरएल लाइट भी लगा देख पाएंगे। साथ ही इसके चारों पहियों में एलॉय व्हील दिया गया है। दोस्तों, काफी किफायती और स्टाइलिश ईवी कार आपको कम से कम बजट में देखने को मिल जाता है। आपको अगर कम दूरी तय करना है तो यह विकल्प आपके लिए काफ़ी बेहतर साबित हो सकता है। अगर इंटीरियर की बात करें तो आपको यह कार टू प्लस वन यानी कि थ्री सीटिंग कैपेसिटी में मिल जाती है। स्पेस आप अच्छा खासा देख पाते हैं इस कार में। आगे की तरफ ड्राइवर सीट के लिए एक सीट प्रोवाइड कराई गई है, जो कि adjustable with dual colour tone में दिया गया है। सामने की तरफ पावर स्टीयरिंग मिल जाती है, डैशबोर्ड काफी खूबसूरत और स्टाइलिश दिया गया है। सामने की तरफ ही इसका digital speedometer with touch screen दिया गया है, जो साइज वाइज काफी बड़ी है। यहीं पर आप अपने मोबाइल कॉल्स, ब्लूटूथ वगैरह साथ में एफएम वगैरह कनेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों, आगे की तरफ सिर्फ एक ही सीट प्रोवाइड कराई गई है। पीछे की साइड सीट पर दो लोग आराम से बैठ सकते हैं। यानी कि अगर देखा जाए तो 300 केजी या 400 केजी तक की आप वजन इस गाड़ी में बैठा सकते हैं। सेंट्रल लॉकिंग की आपको मिल जाती है। आगे की दोनों तरफ पावर विंडो और बेहतरीन बूट स्पेस दिया गया है। Yakuza Karishma Electric Car में आप कम बजट में एक शानदार कार की फुल फीलिंग महसूस कर पाएंगे। काफ़ी शानदार दमदार बैटरी पैक के साथ आती है। इसमें बैटरी सिस्टम प्रोवाइड कराई गई है जो 4 से 5 घंटे में फुल चार्ज हो जाती है। दोस्तों, अगर यह Small electric car एक बार फुल चार्ज हो जाती है तो आप इजीली इससे 150 किलोमीटर से 175 किलोमीटर की शानदार माइलेज रेंज ले सकते हैं। दोस्तों, बाहर और अंदर के डोर हैंडल बार पर क्रोम का वर्क आपको देखने को मिल जाता है। केबिन साइड या अंदर की तरफ देखें तो यहाँ पर ऊपर की तरफ रूफ पर आपको हवा और गर्मी से बचने के लिए सनरूफ भी प्रोवाइड कराई गई है, ताकि गाड़ी चलाते समय आपको गर्मी वगैरह महसूस न हो। पीछे की साइड में देखें तो ऊपर की साइड में शीशे की विंडो, नीचे की तरफ डीआरएल इंडिकेटर और नंबर प्लेट लगाने की जगह मिल जाती है। हैंडल बार में आप याकूजा की वेजिंग देख पाएंगे, साथ ही चाबी और पुश बटन स्टार्ट सिस्टम लगा मिलता है। 3 मोड ऑप्शन के साथ आती है। पीछे की साइड में इस Electric Car को चार्ज करने के लिए चार्जर पॉइंट दिया गया है। 70 किलोमीटर प्रति आवर की टॉप स्पीड देखने को मिलता है। पीछे से भी पैसेंजर को हवा वगैरह लगने के लिए भी बैक ग्लास दिया गया है। अगर इसकी कीमत की बात की जाए तो यह Yakuza Karishma electric mini car आपको एक लाख पच्चीस हजार रुपए के आसपास मिल जाती है। आप इस गाड़ी को खरीदने के लिए याकूजा की वेबसाइट पर जाकर बुकिंग कर सकते हैं। आने वाले कुछ ही महीनों में आपके शहरों में भी अवेलेबल हो जाएगी।